अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. So कैसे हैं आप लोग? Hope you all good. So आज मैं एक लेके आई हूँ रेसिपी कुकिंग वीडियो आप लोग के लिए। सो, गर्मी बहुत है और गर्मी में हल्का हल्का खाना सबको पसंद है, तो मैं यहाँ बनाने वाली हूँ आलू चिकन करी। ये bengali style का आपका पतला मतलब हल्का झोल का है। सो यहाँ पे मैंने आपका नॉर्मली ज़्यादा मैंने कुछ नहीं किया, आलू पे सिर्फ हल्दी लगा के उसे हल्का सा फ्राई कर लिया। और यहाँ पे अब मैं चिकन में Marinate करने के लिए यहाँ पे दही ले रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे हल्दी लूँगी। इसे Marinate करके हम लोग लगभग 15 मिनट्स के लिए रखेंगे। और यहाँ पे pinch of red chilli powder और इसके बाद यहाँ पे थोड़ा इसमें मैंने नमक ले लिया है। नमक आप स्वाद अनुसार लगाना, ठीक है। तो इसे मैं Marinate करके अच्छे से इसे रख दूँगी। काफ़ी ज़्यादा कैलकाटा के यहाँ पे हर जगह पे गर्म आ गया है, तो आप लोग भी चाहते हैं समर्स में कुछ लाइट खाना खाए और टेस्टी भी रहे और अच्छा लगे। तो यहाँ पे उसके बाद मैं यहाँ पे ओनियंस वगैरह को कट कर लिया है। देखिए इस साइज़ का मैंने कट कर लिया ओनियन। यहाँ मैंने चार medium size के प्याज लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने ये मतलब ये वाला जो खाना है ना, वो बहुत इजी और बहुत फास्टेस्ट वे में बनता है, क्योंकि ये एक ही पॉट में मतलब एक कुकर में ही आपका सब बन जाएगा। मतलब आपको दूसरा मतलब यूज़ नहीं करना पड़ेगा, पतीला यूज़ नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने तेल को, Refined oil को गरम कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे chispatta और खड़े मसाले कुछ डाले। मैं ज़्यादा नहीं डालूँगी, हर चीज़ बहुत लाइट सा रखूँगी क्योंकि मुझे बहुत कम मसाला का मतलब लाइट सा बनाना है। तो यहाँ पे सारा ओनियंस और प्याज को मतलब यहाँ पे थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक यहाँ पे इसे फ्राई कर लेना है। तो इस तरीके से फ्राई करना है, जैसे हम लोग गर्मी में फ्राई हो रहे हैं उतना ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जस्ट गोल्डन ब्राउन तक हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पे देखिए ये गोल्डन ब्राउन तक फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट है, वो मैं दो या तीन चमचे डालूँगी। तो यहाँ पे अच्छा स्मेल आता है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अच्छे से इसे मिला लूँगी थोड़ा। उसके बाद यहाँ पे मैं मसाले डालूँगी, जैसे मैं खुद हूँ गरम मसाला <laughs> जोक सा पार्ट। तो यहाँ पे मैंने धनिया, ज़ीरा और red chilli powder और हल्दी लिया है। सो ये यहाँ पे मैंने आ, अपने ओनियंस में डाल दिया, ये सारे मसाला डाल दूँगी। सो इस तरीके से डाल लेना है। उसके बाद अच्छे से इसे मिक्स करना है। सो इसमें आप लोग तो मिक्स कर लेना, इसमें आप लोग थोड़ा पानी डाल सकते हैं क्योंकि ये सटे नहीं। तो इसे इतना मतलब थोड़ा मिक्स करना है जैसे थोड़ा आपका मतलब तेल जो है ऊपर की तरफ आ जाए। सो फ्लेम मेरा मीडियम फ्लेम पे ही मैं पका रही हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं तेल ऊपर की तरफ आ गए। इससे क्या होता है ना, आप लोग का जितना मसाला है वो भून जाता है। सो आपका सालन या तरकारी में ना वो आपका मसाला का एक रॉ टेस्ट नहीं आता है, वो रॉ स्मेल नहीं आता है। तो यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं, उसे मैंने छोटा-छोटा कट कर लिया। आप लोग भी ऐसा चिकन स्टाइल मतलब मेरे स्टाइल का आप लोग ऐसे बनाना ना इजी वे में, ये ये मतलब क्या है ना एक मतलब बहुत जल्दी भी बनता है और साथ में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी रहता है। सो यहाँ पे मैंने tomato डाल दिया है। तो tomato को मुझे तब तक पकाना है जब तक tomato थोड़ा हल्का स्मैश में नहीं आ जाए। तो यहाँ पे देखिए हाँ, tomato से थोड़ा पानी छोड़ देता है। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने salt नहीं दिया था, आप लोग को भी salt उतना ही देना है क्योंकि हम लोग चिकन में भी salt दे के Marinate किया तो हल्का salt ही देना है। तो यहाँ पे देखिए मेरा मसाला रेडी है। तो यहाँ पे tomato को चेक करना है कि tomato ठीक मैश हो गए है कि नहीं। तो यहाँ पे tomato अच्छे से मैश हो रहे हैं, क्योंकि इससे ना क्या होता है, आप लोग जब कुकर को मतलब चिकन चढ़ाओगे ना तो अच्छा से सब चीज़ मतलब चिकन में आ जाएगा सब मसाला। तो यहाँ पे आप लोग देखिए tomato अच्छा से मैश हो गया, मिक्स हो गया। तो यहाँ पे मैंने अपना मैरिनेटेड चिकन डाल दिया है इसमें। इसमें मैरिनेटेड चिकन डाल दिया है। उसके बाद चिकन जो मतलब बचा हुआ मतलब इसका मसाला दही है, दही का पानी, उसे भी डाल देना है इसमें। डालकर अच्छा से इसे मिक्स कर लेना है, ठीक है। और एक चीज़, आप लोग को इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है इसे हम लोग को, क्योंकि आप लोग ज़्यादा भूनेंगे ना तो कुकर पे आप लोग एक से दो सीटी डालेंगे तो आपका चिकन ज़्यादा गल जाएगा। तो इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्के हाथ से इसे भून लेना है। देखना है कि जब हमारा ये थोड़ा मतलब like thirty thirty to forty आपको लगे चिकन हमारा ब, मतलब बन गया है तो इसे हम लोग देखिए इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी आप लोग अपने हिसाब से डालना, मुझे पतला झोल का बनाना है, पतला पानी का बनाना है, तो मतलब सालन मेरा, तो मैं इतना पानी डालूँगी। सो यहाँ पे पानी डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे चिलीज़ डाल दूँगी, चार से पाँच चिली डाला है। आप लोग कैसे स्पाइसी खाते हैं आप लोग उस हिसाब से चिली डाल देना। इसमें कोई गरम मसाला नहीं डालना है, बस नॉर्मल रखना है इसे। आप लोग इसी का देखिएगा टेस्ट बहुत ज़्यादा यमी होगा। तो यहाँ पे हम लोग तीन सीटी का वेट करेंगे।
तो यहाँ पे तीन सीटी हो गया, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। सो ठंडा हो गया, उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखिए उसको चढ़ा लिए हैं अच्छे से। तो यहाँ पे चिकन्स वगैरह अच्छे से मेरा गल गया है, बन गया है, आप लोग देखिए चिकन वगैरह। सो यहाँ पे उसके बाद अच्छे से इसे मिक्स करके देख ले। अब यहाँ पे क्या है, हमारा जो फ्राई किया हुआ आलू था ना, फ्राई किया हुआ Potato, वो इसमें हम लोग को डाल देना है। तो मैंने क्या बताया था कि आप लोग एक ही कुकर में आप लोग सब बना सकते हो, तो आपको ज़्यादा लफड़ा नहीं रखना है। तो ये देखिए, ये फ्राई किया हुआ आलू इसे मैंने डाल दिया, अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। आप लोग एक बार ट्राई करना, बहुत ज़्यादा अच्छा और टेस्टी लगेगा। थोड़ा मतलब सबको पसंद आएगा आपका फैमिली में। आप लोग ट्राई करना, गर्मी में बहुत अच्छा है, हेल्थ के लिए भी अच्छा है। आप लोग इसी तरीके से कम मसाला का खाना बनाइए तो बहुत अच्छा होगा। तो उसके बाद मैं कुकर पे ढक्कन लगा दूँगी। ढक्कन मुझे पूरा नहीं, बस ऐसे करके ढक्कन लगा देना है। तो आप लोग देखिए ये इसमें उबाल आने लग गया है अच्छा से। उसके बाद हमारा आलू आप लोग चेक कर लीजिएगा, आलू आपका गल गया। तो उसके बाद यहाँ पे मैं kasuri methi डाली हूँ। ये मेन इंग्रेडिएंट है, ठीक है, ये आप लोग याद रखना, ये मेन इंग्रेडिएंट है, ये आप लोग को डालना बहुत ज़रूरी है। kasuri methi का जो स्मेल, जो टेस्ट, मतलब ये आपका chicken aloo curry को ना अलग ही टेस्ट देता है, अलग अलग लेवल का टेस्ट। सो बस मेरा chicken aloo curry रेडी है, सर्व कर दीजिए। आप लोग को भी पसंद आए तो मेरा video please subscribe my channel and hit the bell icon for more videos and keep supporting guys. Love you all. ऐसे ही आप लोग को और भी वीडियो आएगा। बाय।